सो हेलो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा आप अपने Blogger Website Ko Custom Domain के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों इससे पहले वाली video मैंने कस्टम डोमेन के बेनिफिट्स के बारे में बताया था। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पे कस्टम डोमेन को बाय करना चाहते हैं तो कैसे बाय करते हैं उसके बहुत से video आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी। वैसे बाय करना बहुत ही simple है, आप Go Daddy से या तो नेमचीप से आप जाओगे तो वहाँ पर बहुत ही आसानी से बाय कर सकते हो। ओके, तो मैंने उसकी कोई video नहीं बनाई है। उसके बाद दोस्तों उसको कैसे कनेक्ट करते हैं वो मैं आपको इस वाली video में बताने वाला हूँ। वैसे दोस्तों अगर आपने पहले से कनेक्ट करके रखा हुआ है तब भी ये वाली video जरूर से देख लीजिएगा, क्योंकि यूट्यूब पे जितनी भी video है वहाँ पर आपको कनेक्ट करना तो दिखाया है, लेकिन उसमें एक और सेटिंग्स करनी होती है, वो सेटिंग ज़्यादातर video में नहीं बताई गई। तो अगर आपने भी वो वाली सेटिंग अगर आपने जो जहाँ से अपने प्रोवाइडर से जहाँ पे बाय किया है वहाँ पर अगर आपने वो वाली सेटिंग नहीं की होगी तो वहाँ पर आपको जब भी आप एडसेंस के लिए अप्लाई करोगे तो वहाँ पर साइट डाउन का एरर आएगा। ठीक है, साइट डाउन का एरर बहुत से लोगों को आता है। तो साइट डाउन का एरर आने की वजह सिर्फ वही है कि आपने मेन सेटिंग नहीं किया है। तो वो कौन सा सेटिंग है वो भी मैं आपको इसी video में बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मुझे भी वो साइट डाउन का एरर आया था। उसके बाद दोस्तों मैंने उस वाले सेटिंग को किया था और फिर जब मैंने दूसरी बार अप्लाई किया था तब जाके वो वाला एरर हट गया था और मुझे अप्रूवल मिल गया था। तो अगर आपको साइट डाउन का एरर आ रहा है तब भी ये वाली video देखें, और अगर आपने पहले से कनेक्ट करके रखा है तब भी ये वाली video जरूर से देखें, ताकि आप चेक कर लीजिए आपने वाला सेटिंग किया है कि नहीं किया है। ठीक है, तो चलिए आज की video को शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो आपने अपने ब्लॉगर के इस तरीके से डैशबोर्ड में आ जाना है, ब्लॉगर को ओपन करना है, लॉगिन हो जाना है। उसके बाद दोस्तों जहाँ से आपने बाय किया अपना कस्टम डोमेन उस वाले अकाउंट में आपने आ जाना है। तो मैं यहाँ पे Go Daddy पे आ जाता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने क्या करना है, सबसे पहले तो इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो यहाँ पर आपका जो अकाउंट होगा वहाँ पर आपने जो अकाउंट आपने बनाया होगा वहाँ पर इस तरफ आपने आ जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे my product पर आपने क्लिक कर देना है। My product पर जैसे आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आपने जो भी डोमेन नेम बाय करके रखा होगा वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिए जो तीन डॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है वहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों मैनेज डी एन एस पर आपने क्लिक कर देना है। तो इसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर इस तरीके से एक और पेज ओपन हो जाए, जो कि कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, नीचे आ जाना है। यहाँ पर नीचे आपको देखिए ऐड का बटन देखने को मिलता है। ठीक है, कुछ इस तरीके का आपको रिकॉर्ड्स हो गए सभी। तो यहाँ पर जो ऐड का बटन है, ऐड के बटन पे आपने क्लिक कर लेना है। ऐड के बटन पे आप क्लिक करोगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट पर आप क्लिक करोगे। सिलेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने सी नेम को सिलेक्ट कर लेना है। ओके, सी नेम को सिलेक्ट कर लिया। अब आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, इस तरीके से रहने देना है। अब आपको अपने ब्लॉगर अकाउंट में आ जाना है। ओके, तो यहाँ से हम चलते हैं ब्लॉगर अकाउंट में। तो ब्लॉगर अकाउंट में आने के बाद यहाँ से आप नीचे आ जाओगे सेटिंग्स में। ओके, तो सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग्स में आ जाने के बाद यहाँ से आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको कस्टम डोमेन का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके ऊपर आप आओगे और यहाँ पर आपने डब्ल्यू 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 लिख देना है। ठीक है, तीन बार, ठीक है, स्मॉल में आपने लिख देना है, फिर डॉट लिख देना है। ओके, डॉट कर देना है और फिर अब आपको फिर से वहाँ पर आ जाना है जहाँ से आपने बाय किया हुआ है डोमेन नेम, वहाँ पर जाना है। ओके, यहाँ पे जाने का जो भी डोमेन नेम आपने बाय किया वो आप यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ मिल जाएगा। तो इसको आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए इस तरीके से। ठीक है, पूरा कॉपी कीजिए और कॉपी करने के बाद फिर से आपको अपने यहाँ पे ब्लॉगर पे आ जाना है और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना। वैसे आप इसको यहाँ पे टाइप करके भी लिख सकते हो, लेकिन कॉपी पेस्ट कर दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद दोस्तों सेव वाले बटन पर आपने क्लिक कर देना है।
तो जैसे क्लिक करोगे इस तरीके का आपको एरर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर हमने इस दो सी नेम को ऐड करना होगा, ठीक है दोस्तों। कहाँ पे करना है यहाँ पे देख लीजिए, एकदम ध्यान से देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे सी नेम लिखा है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए नेम लिखा है। नेम के पास में जो डब्ल्यू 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 है तीन बार, उसको आपने यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो इसको कॉपी करने के बाद फिर से आपको जहाँ से बाई किया वहाँ पर अपने आ जाना है। तो मैं यहाँ पे गोडैडी पे चला जाता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमने जो सी नेम यहाँ पे हमने ऐड किया, ठीक है, ये वाला हमने जो ओपन करके रखा है। इसके बाद में जो होस्ट लिखा है वहाँ पर आपने आना है। यहाँ पे आने के बाद जो आपने कॉपी किया उसको यहाँ पर आप पेस्ट करोगे। ओके, तो यहाँ पे आ गया। अब आपको फिर से आपको आ जाना है ब्लॉगर में। अब ब्लॉगर में आने के बाद यहाँ पे जो डेस्टिनेशन लिखा है, इसके बाद में डेस्टिनेशन के बाद में ये जो जी से शुरू होता है, ठीक है, जी से आपने कॉपी कर लेना है और यहाँ पर जहाँ पे ख़त्म होता है, ठीक है, यहाँ पर इतना आपने कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद अब आपको फिर से वहाँ पर आ जाना है। ओके, तो हम फिर से यहाँ से आ जाते हैं। ओके, यहाँ पे आने के बाद जो पॉइंट्स टू है इसके अंदर आपने इसको पेस्ट कर देना है। ओके, इसको पेस्ट करोगे, इसके बाद दोस्तों नीचे सेव का बटन है तो सेव इसको कर लेना है। ओके, तो ये हमारा एक सी नेम हो गया। इसके बाद दोस्तों एक और सी नेम हमने ऐड करना होगा, तो फिर से यहाँ पे ऐड वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे, फिर से सिलेक्ट पे आएंगे और यहाँ पे एक और सी नेम हम सिलेक्ट करेंगे। ओके, सी नेम सिलेक्ट करना फिर से आपको यहाँ पे ब्लॉगर पे आ जाना है। ब्लॉगर पे आने के बाद यहाँ से आपको देखिए नेम है और नेम के बाद में यहाँ से ये जो शुरू होता है, ठीक है, ये जो नेम है उसके बाद पहला नेम देखिए यहाँ पे पहला नेम यहाँ पे था। इसके बाद एंड के बाद में जो दूसरा नेम है उसके बाद यहाँ से जो शुरू होता है ये वर्ड, वहाँ से आपने कॉपी कर लेना है जितना कि ये पहला है। यहाँ पे देखिए जो कॉलम है वहाँ तक। ओके, इतना कर लिया। इतना करने के बाद इसको ऐसे कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आपको फिर से गोडैडी पे आ जाना है, या तो आपका जो भी डोमेन प्रोवाइडर है वहाँ पे आपने आ जाना है। ओके, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद होस्ट पे जाना है और इसको आपने यहाँ पे पेस्ट कर देना है। ओके, कॉपी पेस्ट कर दिया। अब आपको फिर से आप आ जाना है यहाँ पे, और यहाँ पे आने के बाद जो दूसरा डेस्टिनेशन है, ठीक है, ये वाला, ये पहला हमारा यहाँ पे था। इसके बाद दोस्तों यहाँ से दूसरा वाला नेम खत्म होने का जो दूसरा डेस्टिनेशन है वहाँ से ये जो जी से शुरू होता है वहाँ से ये लास्ट वाला तक, ठीक है, डॉट कॉम होगा एकदम लास्ट में, वहाँ तक आ जाना है और इसको आपको कॉपी कर लेना है यहाँ से। अब कॉपी करने के बाद फिर से आपको वहाँ पे जाने के बाद पॉइंट्स टू पे पेस्ट कर लेना है। ओके, तो इसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद इसको आपने सेव कर देना है। ओके, तो इसको हमने सेव कर लिया। अब सेव करने के बाद यहाँ पर इतना काम हमारा कंप्लीट हुआ। फिर से आपने ब्लॉगर में आ जाना है और यहाँ से इसको आपने सेव कर लेना है। ओके, तो पहली बार हम सेव करते हैं, कोई अगर एरर आता है तो दूसरी बार आप ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। तो एक बार मेरा एरर आया, मैं फिर से इसको सेव वाले बटन पे क्लिक कर लेता हूँ। ओके, तो ये देखिए परफेक्टली सेव हो चुका है। ओके, सेव होने के बाद यहाँ से अब नीचे आएंगे और यहाँ पर जो रिडायरेक्ट लिखा है डोमेन, इसको आपने ऑन कर लेना है यहाँ से। ओके ओके ऑन कर लिया। उसके बाद दोस्तों H T T P S availability है, इसको आपने ऑन कर लेना है यहाँ से। ओके, इसको आप ऑन करोगे तो इतना आपने कर लेना। अब दोस्तों इतना करने का अब मेन सेटिंग है जो कि ज़्यादातर लोगों को एरर आता है साइट डाउन का। अगर आपने वो सेटिंग अगर जो आगे मैं बताने वाला वो वाला सेटिंग अगर आप नहीं करोगे तो आप जब भी एडसेंस के लिए अप्लाई करोगे तो वहाँ पर साइट डाउन का एरर आएगा ही आएगा, क्योंकि मुझे खुद आया हुआ है, इसके लिए मुझे पता है। तो अब आपने क्या सेटिंग करना है, तो यहाँ से आपको फिर से डोमेन प्रोवाइडर में आ जाना है, जैसे कि गोडैडी में मैं आ गया।
अब यहाँ पे आने के बाद दो सी नेम तो हमने ऐड कर लिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे और ये सिर्फ Go Daddy के लिए, ठीक है। अगर आपका नेम चिप से है तो वहाँ पे सेटिंग कुछ दूसरा है, ठीक है। Go Daddy वाला को यही करना है। तो यहाँ से आप नीचे आओगे तो यहाँ पे फॉरवर्डिंग का ऑप्शन मिलेगा जो कि नेम चिप में आपको नहीं मिलेगा। ओके, तो Go Daddy में आ जाए, फॉरवर्डिंग में आ गए। अब दोस्तों यहाँ पर एच टी टी पी है तो आपको एच टी टी पी रहने देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप एच टी टी पी रहने दोगे, इस वाले बॉक्स में आओगे और यहाँ से आने के बाद आपको डब्ल्यू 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 डॉट लिख देना है। ओके, लिखने के बाद अब आपका जो भी यहाँ पे जो नेम है वो यहाँ से इसको आप कॉपी करोगे। ओके, कॉपी कर लेना है। अब कॉपी करने के बाद यहाँ से आपने नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपने पेस्ट कर देना है। ओके, पेस्ट कर लिया। पेस्ट करने के बाद अब आपको नीचे कोई भी चेंजेस नहीं करने, आपको सेव वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे इसको सेव करोगे इसके बाद दोस्तों एक सब डोमेन का आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से आएगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे सब डोमेन आया, अभी यहाँ पे बाद में ऐड का बटन आएगा, अभी तक नहीं आया। थोड़ी देर आपने वेट कर लेना है, थोड़ी देर वेट करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा। अगर थोड़ी देर बाद भी नहीं आता है तो एक बार पेज को आपने रिफ्रेश मार देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अभी तक नहीं आया तो मैं इस वाले पेज को एक बार रिफ्रेश मार देता हूँ। ओके, दो तीन मिनट तक आप वेट कर लीजिएगा, वहाँ पे ज़रूर से आ जाएगा। ओके, इतना होने के बाद हम यहाँ पे देखिए आ गया होगा तो हम नीचे की तरफ स्क्रॉल करके देख लेंगे। ओके, तो ये आ गया। इसके बाद दोस्तों नीचे हम जाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये सब डोमेन के बाजू में ऐड का बटन आ चुका है, तो इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर देखिए हमने एच टी टी पी रखा है तो यहाँ पर आपने एच टी टी पी एस रख देना है, ठीक है। एच टी टी पी एस रख दिया, यहाँ पे बॉक्स पे आना है और यहाँ से आपने यहाँ पे देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू हमने लिखा है तो यहाँ पर आपने नहीं लिखना है, वैसे ही आपने लिख देना है, ठीक है। आपका जो भी डोमेन नेम है वो आपने लिखना है, यहाँ पे आगे आपको डब्ल्यू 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 नहीं डालना है, ठीक है। तो इस तरीके से कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको देखिए अभी देखिए सेव का बटन नहीं आया तो अब आपको क्या करना है, ऊपर आ जाना है। अब ऊपर आने का जो सब डोमेन का जो बॉक्स है वहाँ पर आपने अपने डोमेन नेम को फिर से डाल देना है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। जैसे मैंने डाला वैसे आपने डाल देना। डालने के बाद सेव का बटन आ जाएगा। तो अब आपने यहाँ से इसको आपने सेव कर लेना, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से सेव कर लीजिएगा, ठीक है। जिसको आप इसको सेव कर लोगे, यहाँ पे देख लीजिए पूरे सेटिंग आप देख लीजिए, इस तरीके से सेव कर, जैसे सेव कर लोगे इसके बाद दोस्तों आपके जो साइट डाउन का जो एरर है वो एरर अब आपको नहीं आएगा। ये है Go Daddy का सेटिंग। अब दोस्तों अगर आपका नेम चिप्स है तो वहाँ पर आपने इस तरीके का फॉरवर्डिंग का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो आपने क्या कर लेना है, वहाँ पर आपको ए नेम रिकॉर्ड ऐड करना होगा, ठीक है। तो ए नेम रिकॉर्ड कैसे ऐड करते हैं अगर आपको नहीं पता तो आपका जो डोमेन जो प्रोवाइडर है उसके अगर आप बात करोगे तो वो आपको ऐड करके दे सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, सिर्फ आपसे बात कर लीजिए कि मुझे ए नेम रिकॉर्ड ऐड करना है तो वो लोग आपको करके दे देंगे। और दोस्तों अगर आपने Go Daddy में ये वाला सेटिंग नहीं किया फॉरवर्डिंग वाला तो आप कर लीजिएगा। अगर आप नहीं करोगे तो आप जब भी अप्लाई करोगे एडसेंस के लिए तो वहाँ पर साइट डाउन का एरर आएगा और आपका पंद्रह दिन आपका वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह दिन के बाद वो लोग साइट डाउन का एरर दे देंगे, उसके बाद दोस्तों आपको फिर से अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों I hope आपको आज की मेरी video पसंद आएगी। video अगर पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।